Hello everyone, a very warm welcome to IAS Prep. आज हम यहाँ पर प्राचीन भारत के इतिहास की NCERT का अध्याय छः DISCUSS करेंगे। इसका शीर्षक है ताम्रपाषाण कृषक संस्कृतियाँ। आइए देखते हैं। हमने इसके पहले पाषाण युग के बारे में पढ़ा था, पुरा पाषाण, मध्य पाषाण और नवपाषाण युग। जब नवपाषाण युग समाप्त हुआ तो उस युग का अंत होते होते धातुओं का इस्तेमाल शुरू हो गया था और सबसे पहले धातुओं में जो है वो तांबे का प्रयोग हुआ। ये एक इम्पॉर्टेंट बात है कि कौन से धातु का प्रयोग सबसे पहले शुरू हुआ था, तो तांबे का प्रयोग शुरू हुआ था और इसी आधार पर ताम्रपाषाण युग इसको कहा गया, क्योंकि तांबे का तो होता था लेकिन साथ साथ में पत्थर का उपयोग भी खत्म नहीं हुआ था, इसलिए पत्थर और तांबे के उपकरणों का साथ साथ प्रयोग करने के कारण है इनको ताम्रपाषाणिक संस्कृति या कैल्कोलिथिक संस्कृति के नाम से जानते हैं। और इसका क्या अर्थ है, हमने पहले ही DISCUSS किया कि पत्थर और तांबे के उपयोग की अवस्था को ताम्रपाषाण युग कहते हैं। तो अगर हम तकनीकी दृष्टि से देखें तो ताम्रपाषाण जो अवस्था है वो हड़प्पा की जो कांस कांस्य युगीन संस्कृति थी, हड़प्पा की संस्कृति को कांस्य युगीन संस्कृति पढ़ कहते थे, इसको आगे हम पढ़ेंगे। तो ताम्रपाषाण युग से पहले कांस्य युगीन संस्कृति सॉरी मतलब ताम्रपाषाण युग पहले आना चाहिए, उसके बाद कांस्य युगीन संस्कृति आनी चाहिए। लेकिन भारत में अगर हम देखते हैं तो भारत में हड़प्पा की जो कांस्य संस्कृति है वो पहले आती है कालक्रम में, और जो ताम्रपाषाण युगीन संस्कृति अन्य है वो बाद में आती हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर ताम्रपाषाण संस्कृति पर ही देखते हैं और हम देखते हैं कि अधिकांशतः लोग पत्थर और तांबे की वस्तुएं प्रयोग करते थे, किंतु कभी-कभी घटिया किस्म के तांबे का प्रयोग भी करते थे और वे मुख्यतः ग्रामीण समुदाय बनाकर रहते थे। हमने पिछले अध्याय में ही DISCUSS किया था कि जब कृषि का विकास हो गया था तो मानव बस्तियां बस गई थी और इस तरह से ताम्रपाषाण युग में भी हम देखते हैं कि ग्रामीण समुदाय बनाकर रहते थे और ऐसे देश के ऐसे विशाल भागों में रहते थे जहाँ पहाड़ी जमीनें थीं और नदियाँ थीं। चूँकि कृषि का विकास हो चुका था तो इसलिए वहाँ उन्हें उपजाऊ भूमि की ज़रूरत थी, तो नदियों के किनारे अक्सर सभ्यताओं का विकास हुआ है। और इसके विपरीत हड़प्पाई लोग हम देखते हैं तो वो कांसे का प्रयोग करते थे और सिंधु घाटी के बाढ़ वाले मैदानों में उपज की बदौलत यहाँ पे नगरीय संस्कृति का विकास हुआ, हम आगे पढ़ेंगे। तो जो ताम्रपाषाण युगीन संस्कृति थी, चूँकि यहाँ पत्थर का प्रयोग बना हुआ था तो इसलिए ये पहाड़ी क्षेत्रों के निकट रहते थे और नदियों के निकट भी रहते थे, तो इनको क्योंकि औजार बनाने के लिए पत्थर के उनको पत्थरों की भी ज़रूरत पड़ती थी, तो इसलिए ये एक मिली जुली संस्कृति कह सकते हैं इसको। जबकि हड़प्पाई लोगों के यहाँ जब वो सिंधु घाटी में रहते थे तो वहाँ काफ़ी उपजाऊ ज़मीन हुआ करती थी, तो जब उपज ज़्यादा हुई, अधिक उपज होने लगी, तो धीरे धीरे नगरों का विकास हुआ, व्यापार का विकास हुआ। तो ये ये स्थिति हम हड़प्पा संस्कृति में देख सकते हैं।
ये आहार राजस्थान स्थान का नाम इम्पोर्टेंट है। आहार राजस्थान से प्राप्त श्वेत चित्रित काले लाल रंग के मिट्टी के बर्तन प्राप्त हुए हैं, उनका ये चित्र है। तो भारत में जो है बस्तियाँ देखिए कहाँ कहाँ मिली हैं ताम्रपाषाण युग की, तो हम पाते हैं कि दक्षिण पूर्वी राजस्थान, मध्य प्रदेश का पश्चिमी भाग, पश्चिमी महाराष्ट्र और दक्षिण पूर्व भारत में पाया गया है। तो दक्षिण पूर्वी राजस्थान में अगर हम देखें तो एक आहार में है और दूसरा गिलुंद में पाया गया है। तो ये नाम हमें याद रखना चाहिए, कभी कभी ये सुमेलित करने में पूछ लिया जाता है कि ये जो स्थान है ये किस राज्य में है। तो आहार और गिलुंद ये दक्षिण पूर्वी राजस्थान में है और ये बनास घाटी, बनास नदी जो है उसकी घाटी के सूखे अंचलों में प्राप्त हुए हैं। आगे पश्चिमी मध्य प्रदेश में जो है मालवा, कैथा और एरण की खुदाई हुई है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा भी गया है इस पर। आप लोग जब पुराने सालों के प्रश्न पत्र देखेंगे तो आपको ये प्रश्न मिलेंगे उसमें। और आप लोग कृपया प्रीलिम्स के लिए पुराने प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए हमें देखना चाहिए, लेकिन अगर ऑब्जेक्टिव प्रश्नों में आप पुराने वर्षों के प्रश्न देखते हैं और उनको बार बार रिवाइज करते हैं तो आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। तो आप लोग ऐसा करें प्लीज़। फिर हम आगे बढ़ते हैं तो मध्य और पश्चिमी भारत की जो मालवा की ताम्रपाषाण संस्कृति की विशेष विलक्षणता जो है वो मालवा मृदभांड है और इसको सभी उस समय के जो मृदभांड थे ताम्रपाषाण युग के, उनमें सबसे ज़्यादा उस उत्कृष्टतम माना गया है। ये अच्छा मतलब सुंदर बना होगा, इसकी जो तकनीक थी वो अच्छी रही होगी, तो इसको सबसे उत्कृष्ट माना गया है। आगे बढ़ते हैं, लेकिन हम देखते हैं कि ताम्रपाषाण युगीन जो संस्कृति थी उसका सबसे विस्तृत उत्खनन पश्चिमी महाराष्ट्र में हुआ है और यहाँ पे बहुत सारे पुरास्थल पाए गए हैं, जैसे अहमदनगर जिले में जोरवे, ठीक है, नेवासा, दैमाबाद, पुणे जिले में चंदौली, सोनगांव, इनामगांव, प्रकाश और नासिक, ये सभी पुरास्थल जोरवे संस्कृति के हैं। और जोरवे क्या, ये जोरवे के आधार पर नाम दिया गया है क्योंकि जो अहमदनगर जिले में गोदावरी नदी की शाखा नदी, मतलब इसकी सहायक नदी प्रवरा, ये ज्योग्राफी का भी एक इम्पोर्टेंट प्रश्न है कि गोदावरी प्रवरा किसकी सहायक है, तो गोदावरी की सहायक है, ठीक है। तो ये जोरवा के नाम पर ये इसको जोरवे संस्कृति का नाम दिया गया है। तो हम ये भी एक प्रश्न है कि जोरवे संस्कृति कैसी संस्कृति है, तो वो ताम्रपाषाण कृषक संस्कृति है, ठीक है। आगे चलते हैं। ईसा पूर्व चौदह सौ से सात सौ के आसपास की जो जोरवे संस्कृति थी वो विदर्भ के कुछ भाग को तथा कोंकण के तट प्रदेश को छोड़कर सारे महाराष्ट्र में फैली थी। यूँ तो हम देखते हैं कि जो जोरवे संस्कृति थी वो ग्रामीण थी, लेकिन इसकी कई बस्तियां जैसे दैमाबाद और इनाम गांव जो थे इन नगरीकरण के स्तर तक पहुंच सी गई थी, मतलब यहाँ पे अच्छा खासा विकास हो गया था। और हम अगर भौगोलिक दृष्टि से देखें तो ये जो महाराष्ट्र के क्षेत्र थे ये काली भूरी मिट्टी वाले ऐसे अर्धशुष्क क्षेत्र हैं जहाँ बेर और बबूल के पेड़ थे, परंतु ये नदी तट वाले क्षेत्र में पड़ते थे। इसके अलावा नवादा नवदा टोली पुरा स्थल भी है, ये नर्मदा नदी नदी के तट पर है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट स्थल है। फिर आगे देखते हैं तो जो उस समय के ताम्रपाषाणिक तत्व थे वो दक्षिण भारत के जो नौ पाषाणिक स्थल थे वो भी उसमें भी घुस गए थे। क्योंकि जब किसी भी संस्कृति का विकास होता है तो बहुत कोई ऐसा फ़ेज़ वाइज ज़रूर होता है, लेकिन ऐसा नहीं कि एक फ़ेज़ शुरू हुआ तो दूसरा फ़ेज़ पूरी तरह से समाप्त हो गया, कहीं ना कहीं उसके तत्व भी बने रहते हैं, ये कहने का मतलब है। फिर देखते हैं कि कई ताम्रपाषाण स्थल जो है इलाहाबाद जिले के विंध्य क्षेत्र में भी पाए गए हैं। फिर पूर्वी भारत में गंगा तटवर्ती चिरांद के अलावा वर्धमान जिले के पाडुराजार ढिबी और पश्चिम बंगाल के वीरभूमि के जिले में महिषदल उल्लेखनीय है। कुछ और पुरास्थलों की भी खुदाई हुई है, जिसमें उल्लेखनीय रूप से बिहार में सॉरी सेनवार, बिहार में सेनवार, सोनपुर, ताराडीह और पूर्वी उत्तर प्रदेश में खैराडीह और नरहन। ठीक है, इन संस्कृति के जो लोग थे वो पत्थर के छोटे छोटे औजारों और हथियारों का इस्तेमाल करते थे, क्योंकि जब पाषाण संस्कृति में जब हम अंतिम जो चरण है नवपाषाण में, उसमें हम पाते हैं कि जो पत्थर के औजार थे वो काफ़ी विकसित हो गए थे, तो यहाँ पर आते आते और भी ज़्यादा परिष्कृत हो गए थे वो, तो जिसमें पत्थर के फलक और फलकियों का महत्वपूर्ण स्थान था। और दक्षिण भारत में भी प्रस्तर फलक उद्योग बढ़ा और पत्थर की कुल्हाड़ी भी चलती रही। ठीक है, और चूंकि ताम्र पाषाणिक संस्कृति थी तो तांबे की वस्तुएं भी यहाँ बहुतायत से मिली हैं। ठीक है, ऐसा ही हम आहार और गिलुंद के बारे में भी देखते हैं कि जो राजस्थान की बनास घाटी के कमोबेश शुष्क क्षेत्रों में पड़ते हैं। ठीक है, और यहाँ पे सूक्ष्म पाषाण औजारों का इस्तेमाल होता था, हम चर्चा कर चुके हैं। और यहाँ हम देखते हैं कि तांबा यहाँ पास ही में उपलब्ध था, जो बनास घाटी खेतरी में तांबे की खानें हमने पहले भी चर्चा की है। और आहार का जो प्राचीन नाम था इसको तांबवती या तांबावली भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ तांबा पाया जाता था। और आहार संस्कृति का जो काल था वो 2100 से 1500 ईसा पूर्व के बीच कहीं रखा जाता है। और गिलुंद जो है उस इस संस्कृति का स्थानीय केंद्र माना जाता था। ठीक है, तो गिलुंद और आहार ये आसपास ही स्थित था। ठीक है, और ये कहाँ था हम चर्चा कर चुके हैं, दक्षिण पूर्वी राजस्थान में था। महाराष्ट्र के जोरवे और चंदौली में सपाट आयताकार ताम्र कुठार पाए गए हैं और चंदौली में तांबे की छेनी भी मिली है। ठीक है, इतना ज़्यादा ये बहुत मतलब ऐसे याद रखने की ज़रूरत नहीं कि तांबे की छेनी कहाँ मिली, लेकिन अगर कोई बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है कि जैसे पहली बार कृषि का प्रमाण कहाँ मिला है, पहली बार कहाँ पे मतलब किस स्थल पे जैसे कई सारी संस्कृतियों के प्रमाण मिले हैं, तो ये सारी चीज़ें हमें याद रखनी चाहिए। मतलब बहुत ज़्यादा एकदम ऐसा भी नहीं कि सारे फैक्ट एकदम रट ही डालने हैं, एक मोटा मोटा हमको एक तो सबसे पहली बात है कॉन्सेप्ट बनाना चाहिए और फैक्ट फिर उसको उस हिसाब से याद करने चाहिए, वरना फैक्ट सारे आपस में वो मिक्स हो जाते हैं और फिर हम कंफ्यूज हो जाते हैं एग्ज़ाम में। ठीक है, आगे चलते हैं।
ये यहाँ पर हम इस मैप में देख सकते हैं, ये ताम्रपाषाणकालीन स्थल है और ऊपर इसका डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, ठीक है। तो ये मैप मैं जो है IAS Prep group पे डाल दूँगी, Facebook वाले, वहाँ पे आप लोग इसको पीडीएफ में डाल दूँगी, इसको देख लेंगे आप लोग, ठीक है। वहाँ ज़्यादा बेहतर तरीके से पूरा देख लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको ऊपर नीचे करने में हो सकता है समझ में ना आए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सॉरी, तो हम देखते हैं कि मृदभांडों की बात करें तो उस समय जो है कई किस्म के मृदभांड प्रयोग होते थे। इसमें एक किस्म के बर्तन जो है काले और लाल रंग के हैं और इनका प्रयोग लगभग 2000 ईसा पूर्व से व्यापक तौर पर होता आया है। और ये चाकों पर बनते थे और इन पर सफ़ेद रैखिक आकृतियाँ बनी होती थी। और ये बात केवल राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के बारे में ही नहीं है, बल्कि बिहार और पश्चिम बंगाल में पाई गई बस्तियों के बारे में भी सही है। महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और बिहार में रहने वाले लोग टोटी वाले जलपात्र, गोड़ीदार तश्तरियाँ और गोड़ीदार कटोरे बनाते थे, ठीक है। और ऐसा भी हमें समझना गलत होगा कि जो काले लाल लोग मृदभांड यूज़ करते थे वो एक ही संस्कृति के हैं, बहुत सारी संस्कृति में यूज हो सकता है ऐसा। और हम जो दक्षिण पूर्वी राजस्थान, पश्चिमी मध्य प्रदेश और पश्चिमी महाराष्ट्र में जो हमने चर्चा की, वहाँ पे जो ताम्रपाषाण युगीन लोग थे वो मवेशी पालते थे और खेती करते थे, क्योंकि पशुपालन का विकास हमने पढ़ा है मध्य पाषाण युग में हो गया था और खेती का विकास नवपाषाण युग में हुआ था, ठीक है। और वे अपने साथ पालतू पशु रखते थे, जैसे गाय, भेड़, बकरी, सुअर, भैंस, हिरन का शिकार करते थे। ऊँट के भी अवशेष मिले हैं। सामान्यतः वे घोड़े से परिचित नहीं थे, ठीक है। और हम कृषि की बात करें तो लोग गेहूँ और चावल उपजाते थे और इसके अलावा बाजरे की भी खेती करते थे, ठीक है। और मसूर, उड़द, मूंग आदि कई दलहन और मटर भी पैदा करते थे। ये सभी अनाज जो है महाराष्ट्र में नर्मदा नदी के तट पर स्थित नवादा टोली में भी पाए गए हैं, ठीक है। और खुदाई के परिणाम स्वरूप इतने सारे अनाज भारत में अन्य किसी भी स्थान पर नहीं मिले हैं, ठीक है। तो नवादा टोली स्थान जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और नवादा टोली के लोग बेर और अलसी भी उपजाते थे। दक्कन की काली मिट्टी यहाँ पाई जाती थी तो कपास की पैदावार भी होती थी। निचले दक्कन की बात करें तो यहाँ रागी, बाजरा और अनाज भी होते थे। पूर्वी भारत में चूँकि जो है भूगोल बहुत गहराई से इतिहास को प्रभावित करता है, हमने एक पूरा चैप्टर इस पर DISCUSS किया था। तो जहाँ जहाँ जैसी मिट्टी थी, जैसी जलवायु थी, उस हिसाब से उपज भी होती थी। आज भी ऐसा हम देखते हैं। अब जैसे पूर्वी भारत में आएंगे तो बिहार और पश्चिम बंगाल में मछली पकड़ने के कांटे मिलते हैं। हम चावल भी यहाँ उपजा देखते हैं कि उपजाया जाता था, तो अभी भी यहाँ जो है मछली मुख्य भोजन है लोगों का और चावल मुख्य भोजन है। अभी भी मच्छी मछली और भात पूर्वांचल के लोगों का आहार है, ठीक है। और फिर आगे हम देखते हैं कि राजस्थान की जो बनास घाटी की जो बस्तियाँ थी वो छोटी हैं, ठीक है, और लेकिन आहार और गिलुंद लगभग चार हेक्टेयर क्षेत्र में फैले हुए हैं। और हम देखते हैं आगे ताम्रपाषाण युग के जो लोग थे वो प्राय पकी ईंटों से परिचित नहीं थे, लेकिन कभी कभी उनका इस्तेमाल पाया जाता है। और ज़्यादातर घर कच्ची ईंटों से बनाते थे, उस पर गीली मिट्टी थोप कर बनाते थे, छप्पर भी दिए जाते थे। अभी भी गाँवों में मिलते हैं ऐसे घर। और अब तक पता चले जो 200 जोरवे स्थलों में गोदावरी का दैमाबाद सबसे बड़ा है, ठीक है, तो ये इम्पोर्टेंट है। और ये लगभग 20 हेक्टेयर में फैला है, जिसमें लगभग 4000 लोग रह सकते हैं। और इसमें पत्थर और मलबे के बुर्जों वाली कच्ची दीवार से घेर कर गढ़ जैसा बनाया प्रतीत होता है। और यहाँ पे दैमाबाद की क्या थी, भारी संख्या में कांसे की वस्तुएं भी यहाँ पर मिली हैं, तो इससे ये माना जाता है कि यहाँ हड़प्पा संस्कृति का प्रभाव भी लक्षित होता है। पश्चिमी महाराष्ट्र में आरंभिक ताम्रपाषाण अवस्था के इनाम गाँव स्थल पर चूल्हों सहित बड़े बड़े कच्ची मिट्टी के मकान और गोलाकार गड्ढों के मकान भी मिले हैं, ठीक है, इनाम गाँव स्थल पर। और ये मकान जो है एक बहुत बड़ा मकान वहाँ मिला है, तो ऐसा माना जाता है किसी सरदार का मकान रहा होगा। और इसमें एक कोठार भी पाया जाता है, मतलब जो अनाज रखने का भंडार होता है, तो माना जाता है कि यहाँ पे राजस्व के रूप में वसूला गया अनाज जमा किया जाता रहा होगा। इनाम गांव ताम्रपाषाण युग की एक बड़ी बस्ती थी। इसमें सौ से भी अधिक घर और कई कब्रें पाई गई हैं। बस्ती किलाबंद टाइप की थी, मतलब पूरी तरह से घिरी हुई थी और खाई से घिरी हुई थी, इम्पोर्टेंट है, ठीक है। और कला और शिल्प के बारे में भी बहुत सारे तथ्य ज्ञात होते हैं। वो तांबे के शिल्प कर्म में बड़े दक्ष थे और पत्थर का काम भी अच्छा करते थे। हम तांबे के औजार, हथियार और कंकड़ भी यहाँ पाते हैं, ठीक है। और माल मालवा में चरखे और तकलियाँ भी मिली हैं, तो इससे क्या पता चलता है कि ये कताई और बुनाई करना भी जानते थे। और कपास, सन और सेमल की रुई से बने धागे भी मिले हैं, तो इससे ये भी पता चलता है कि ये वस्त्र निर्माण की कला से भी परिचित थे, ठीक है। और अनेक स्थल पर यहाँ कुंभकार, धातुकार, हाथी दांत के शिल्पी, चूना बनाने वाले, खिलौने की मिट्टी की मूर्तें यानी टेराकोटा बनाने वाले कारीगर भी लगता है कि वहाँ थे, ऐसी वस्तुएँ मिली हैं। और ताम्रपाषाण अवस्था में अनाज, भवन, मृदभांड आदि में भी क्षेत्रीय अंतर दिखाई देते हैं। तो क्षेत्रीय अंतर तो दिखेगा ही, जहाँ की जैसी जलवायु होगी उस हिसाब से वहाँ संस्कृति विकसित होगी। पूर्वी भारत में जैसे चावल उपजता था तो पश्चिमी भारत में जौ और गेहूँ उपजता था, ठीक है, आज भी ये स्थिति है। तिथि क्रम से देखें तो मालवा और मध्य भारत की कई बस्तियाँ जैसे कैथा और एरण जो है वो पहले की प्रतीत होती हैं, ठीक है। और जबकि पश्चिमी महाराष्ट्र और पूर्वी भारत की बस्तियाँ बहुत बाद की प्रतीत होती हैं। और उनके शव संस्कारों और पूजा पद्धति का भी कुछ आभास मिलता है, कुछ ऐसे प्रमाण मिलते हैं। जैसे महाराष्ट्र में लोग मृतक को कलश में रखकर अपने घर के फर्श के अंदर उत्तर दक्षिण की स्थिति में गाड़ते थे, ठीक है। तो आज भी ये परंपरा पाई जाती है और ये प्रश्न पूछा भी गया है, ठीक है।
हड़प्पाई लोगों की तरह अलग अलग कब्रिस्तान यहाँ नहीं होते थे। हड़प्पा में अलग अलग कब्रिस्तान पाए गए हैं और कब्र में मिट्टी की हंडियाँ और तांबे की कुछ वस्तुएँ भी रखी जाती थी, जो माना जाता था कि परलोक में मृतक के लिए इस्तेमाल होती थी। ठीक है, तो ये वहाँ की जो शव संस्कार और पूजा पद्धति के बारे में हमने देखा। फिर हम देखते हैं कि मिट्टी की स्त्री मूर्तियाँ पाई जाती हैं, तो इससे पता चलता है कि ये लोग मातृ देवी की पूजा करते थे। इनाम गाँव में मातृ देवी की एक प्रतिमा मिली है जो पश्चिमी एशिया में पाई जाने वाली प्रतिमा से, ऐसी प्रतिमा से मिलती है। और फिर हम देखते हैं मालवा और राजस्थान में मिली रूढ़ शैली में बनी मिट्टी की वृषभ मूर्तिकाएँ ये सूचित करती हैं कि वृषभ जो है धार्मिक पंथ का प्रतीक था। ठीक है, बस्ती के ढांचों और शव संस्कार विधि दोनों से पता चलता है कि ताम्रपाषाण समाज में असमानता आरंभ हो चुकी थी। ठीक है, और जैसे महाराष्ट्र में पाई गई जो जोरवे बस्ती थी उसमें एक तरह का निवासकृत, निवासगत अधिक्रम मतलब ऊंच नीच का क्रम दिखता है। जैसे कुछ बस्तियाँ तो बीस हेक्टेयर तक की बड़ी बड़ी हैं और कुछ जो है पाँच हेक्टेयर है उससे भी छोटी हैं, और इसमें दो स्तरीय निवास का आवास मिलता है। मतलब ऐसा लगता है कि जो बड़ी बस्तियों में रहने वाले लोग थे वो अमीर रहे होंगे और जो छोटी बस्तियों में रहने वाले लोग होंगे वो गरीब रहे होंगे। तो अमीर क्या करते हैं, गरीब वर्गों पर शासन करते रहे होंगे, ऐसा इससे अनुमान लगाया जाता है। और जैसे बड़ी और छोटी दोनों तरह की बस्तियों में सरदार और उनके नातेदार आयताकार मकानों में रहते थे। ठीक है, और जो गोल झोपड़ियाँ थीं उसमें गरीब लोग रहते थे, उस पर वो लोग प्रभुत्व रखते थे, ऐसा प्रमाण मिलता है। इनाम गाँव में शिल्पी या पंसारी लोग पश्चिमी छोर पर रहते थे, जबकि सरदार प्रायः केंद्र स्थल में रहता था। इससे क्या है, सामाजिक दूरी जाहिर होती है कि उनके बीच में सामाजिक विभेद था। पश्चिमी महाराष्ट्र की जो चंदौली और नेवासा की बस्तियाँ हैं उसमें कुछ बच्चों के गलों में तांबे के मनकों का हार पहनाकर उन्हें दफनाया गया है, जबकि कुछ अन्य बच्चों की कब्रों में सामान के तौर पर कुछ बर्तन है। तो इससे लगता है कि अमीर और गरीब का ये फर्क है। इनाम गाँव में एक वयस्क आदमी मृत भांडों और कुछ तांबे के साथ दफनाया गया है। ठीक है, और बहुत सी कीमती वस्तुएँ के साथ भी बहुत सारे मिले हैं कब्र। तो ये लगता है कि ये लोग धनी रहे होंगे, जिनके पास नहीं उनको गरीब ऐसा माना जाता है। ठीक है, और राजस्थान में गणेश्वर स्थल, तिथि क्रमिक दृष्टि से देखें तो गणेश्वर स्थल विशेष रूप से अवलोकनीय है। ये कहाँ है? गणेश्वर स्थल राजस्थान में खेतरी के ताम्रपट्टी के सीकर झुंझुनू क्षेत्र के तांबे की समृद्ध खानों के निकट पड़ता है। ठीक है, तो ये गणेश्वर स्थल कहाँ पे है? राजस्थान में है। और इस क्षेत्र से खुदाई में निकली तांबे की वस्तुएँ बहुत सारी मिली हैं, तीर के नोक, बर्छे के फल, बंसियाँ, सेल्ट, कंगन, छेनी, और इसके कुछ की आकृतियाँ जो हैं वो सिंधु स्थलों से मिली वस्तुओं की आकृतियों से मिलती हैं। और इस यह बहुत सारा मिलता है। तो इस स्थान में हम देखें कि बहुत से पत्थर के छोटे छोटे औजार मिले हैं जो ताम्रपाषाणिक संस्कृति के परिचायक हैं। यहाँ पे गैरिक मृदभांड भी पाया गया है। ये लाल अनुलेपित मृदभांड है जो अक्सर काले रंग से रंगा होता है और मुख्यतः कलश की शकल में होता है। चूँकि गणेश्वर के जमाव को 2800 से 2200 ईसा पूर्व का माना जाता है, तो वही काल लगभग हड़प्पा संस्कृति से मैच कर रहा है, तो बहुत सारी हड़प्पा संस्कृति से पूर्व की बहुत सी वस्तुएं हैं। गणेश्वर मुख्यतः हड़प्पा को तांबे की वस्तुओं की आपूर्ति करता था, ठीक है। और गणेश्वर के लोग अंशतः कृषिजीवी और मुख्यतः शिकारजीवी थे। यद्यपि उनका मुख्य शिल्प तांबे की वस्तुएं बनाना था, लेकिन वे वैसे नगरीय तत्वों को विकसित नहीं कर पाए जो हड़प्पाई अर्थव्यवस्था में हो पाए। नगरीय सभ्यता उतनी विकसित यहाँ नहीं हो पाई थी। और गणेश्वर की वस्तुओं को हम देखते हैं कि गैरिक मृदभांड ताम्रनदी संस्कृति की कोटि में नहीं रख सकते और इसको दे प्राक हड़प्पाई ताम्रपाषाण संस्कृति कहा जा सकता है। मतलब कह सकते हैं कि हड़प्पा काल से पूर्व की अवस्था है और इसी के नींव पर आगे परिपक्व हड़प्पाई संस्कृति जो है खड़ी हुई थी। तिथि क्रम से की दृष्टि से भारत में ताम्रपाषाण बस्तियों की कई श्रृंखलाएं हैं। तो कुछ कैसे, कुछ जो है वो हड़प्पा काल से पहले की हैं, प्राक तथा हड़प्पी हैं, कुछ हड़प्पा संस्कृति के समकालीन हैं और कुछ इसके बाद की भी हैं। और हड़प्पा अंचल के कुछ स्थलों के प्राक हड़प्पीय स्तरों को आरंभिक हड़प्पा संस्कृति भी कहते हैं, ताकि इसे परिपक्व सिंधु सभ्यता से पृथक किया जा सके। तो क्या है कि इन्हों इन्होंने शुरुआत की थी और हड़प्पा संस्कृति में आकर के वो विकसित रूप आया। यही बात हम देखते हैं पाकिस्तान के सिंध राज्य के कोटदीजी स्थल के बारे में भी है। और प्राक हड़प्पी और हड़प्पोत्तर जो संस्कृत ताम्रपाषाणीन संस्कृति थी वो उत्तरी, पश्चिमी और मध्य भारत में भी इसके अवशेष मिलते हैं। एक उदाहरण मिलता है हमें कैथा संस्कृति का, जो हड़प्पा संस्कृति की कनिष्ठ समकालीन है, ठीक है, लगभग उसके सम, समय की ही है। इस पर भी हड़प्पाई प्रभाव दिखता है। कई अन्य ताम्रपाषाण संस्कृतियाँ परिपक्व हड़प्पा संस्कृति से उम्र में छोटी होते हुए भी सिंधु सभ्यता से जुड़ी नहीं है। मतलब सारी संस्कृतियाँ जुड़ी हुई नहीं है। जैसे नवदा टोली, एरण और नगदा में पाई गई जो मालवा संस्कृति है, 1700 से 1200 ईसा पूर्व इसका काल माना जाता है, ये हड़प्पा संस्कृति से पृथक मानी जाती है। जौरवे संस्कृति, हमने इसके बारे में चर्चा की, महाराष्ट्र में पाई गई है। ये 1400 से 700 ईसा पूर्व काल माना जाता है, जो अंशतः विदर्भ और कोंकण को छोड़कर सारे महाराष्ट्र में छाई हुई है, ठीक है।
और ये स्पष्ट है कि हम देखते हैं कि जो प्राक हड़प्पीय ताम्रपाषाण संस्कृति है, उसने क्या किया कि हड़प्पा संस्कृति के नगर सभ्यता के उदय के लिए अनुकूल अवसर इसने प्रदान किया। सिंध के अमरी और कोटदीजी तथा राजस्थान के कालीबंगा और गणेश्वर का नाम भी लिया जा सकता है, जिसने क्या हुआ कि इसमें हड़प्पा संस्कृति के आरंभिक लक्षण हमको दिखाई देते हैं। और फिर आगे चलकर इन्होंने तांबे के बाद कांसे का तकनीकी ज्ञान प्राप्त किया और नगरों की स्थापना में सफल हुए। भारत और भारत के मध्य और पश्चिमी भागों में ताम्रपाषाण कालीन जो संस्कृति थी वो 1200 ईसा पूर्व में या 1000 ईसा पूर्व में आते आते लुप्त हो गई, जबकि जोरवे संस्कृति जो है वो 700 ईसा पूर्व तक जीवित रही। तो ताम्रपाषाण संस्कृति में हम देखते हैं कि जोरवे संस्कृति सबसे बाद तक जीवित रही है। और कुल मिलाकर जो है मध्य तथा पश्चिमी भारत की आरंभिक ऐतिहासिक संस्कृति और उनकी ताम्रपाषाणकालीन संस्कृति के बीच लगभग चार से छः शताब्दियों का व्यवधान रहा होगा, ऐसा अनुमान लगाया जाता है। फिर हम देखते हैं कि ताम्रपाषाणकालीन जो सभ्यता थी वो उसका लुप्त कैसे हुई वो, तो उसको माना जाता है कि ये वर्षा की कमी के कारण लुप्त हो गई थी। पर मध्य गंगा क्षेत्र में और पश्चिम बंगाल में ये बस्तियाँ बाद तक चलती रहीं, बाद में यहाँ विकसित भी हुई थी। और ऐसा लगता है कि पश्चिमी भारत में ताम्रपाषाण युग के लोग ऐसी काली चिकनी मिट्टी वाले क्षेत्र में थे जहाँ सूखे मौसम में ज़मीन गोड़ना कठिन होता है। अतः उनके पास कोई ऐसा औजार तो था नहीं, पत्थर के औजार थे तो वो ज़मीन खोदने वाले डंडे के सहारे ज़्यादा दिनों तक टिक नहीं सके। जबकि हम देखते हैं मध्य गंगा क्षेत्र और पश्चिम बंगाल का जो क्षेत्र था वहाँ की मिट्टी उपजाऊ थी, मैदानी क्षेत्र था, तो वहाँ पे धीरे धीरे फिर आगे चल करके लौ अवस्था आ गई और लोगों को पूरी तरह से खेतिहर बना दिया गया इसके द्वारा। और यही बात मध्य गंगा के क्षेत्र में भी लागू होती है। इसी आधार पर सॉरी इसी तरह दक्षिण भारत के कई स्थलों पर भी ताम्रपाषाण संस्कृति ने लोहे का इस्तेमाल करने वाली महापाषाण संस्कृति का रूप ले लिया, धीरे धीरे विकसित हुई वो। क्योंकि ये चैप्टर थोड़ा सा बड़ा है और इसको हम यहीं पर समाप्त करते हैं, दूसरे लेक्चर में इसको हम देखेंगे। और मुझे लगता है कि आप लोग शायद इसको बहुत ज़्यादा महत्व नहीं दे रहे हैं या मेरे डिस्कशन में कुछ कमी है, तो आप लोग कमेंट करके बताएँ कि क्या इसमें और सुधार किया जा सकता है। आप सभी के सुझाव आमंत्रित हैं और हम उसको पूरी तरह से कंसीडर करेंगे। और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लोगों तक पहुंचाइए, जो हमारे IAS Prep चैनल का उद्देश्य है उसको आप पूरा कीजिए। और आप लोगों ने बहुत सहयोग किया भी है, आगे ये सहयोग बनाए रखिए। बहुत बहुत धन्यवाद।